तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे नए वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे Leagend T20Leauge का मैच होने वाला match number third UHY vs SSS के बीच में, जो कि 21 नवंबर को शाम को साढ़े छः बजे होने वाला है। वेन्यू है J S C A international stadium complex Ranchi में। और यहाँ की पिच कैसी है तो pitch report यहाँ पर देखो, the pitch will support batting so we can expected good scoring game. The average first inning score is एक सौ पैंसठ का और the highest score on this ground दो सौ उनतीस का और the lowest score on this ground एक सौ पंद्रह का है। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच हुए हैं यहाँ पर बारह और उसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती है चार और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती है आठ। यानी कि जो भी टीम टॉस जीतेंगी बॉलिंग का फैसला लेना चाहिए, क्योंकि सेकंड इनिंग में यहाँ पर ड्यू आ जाती है तो बैटिंग करना इजी रहता है और बॉलिंग करना मुश्किल। तो सेकेंड इनिंग में इतने ज़्यादा विकेट नहीं गिरेंगे जितने फर्स्ट इनिंग में गिरेंगे। फर्स्ट इनिंग में टीम, टीम के सात से आठ विकेट गिर सकते हैं, लेकिन सेकेंड इनिंग में तीन से चार विकेट ही गिर सकेंगे। तो आप समझ सकते हो कि बैटिंग सेकंड करना टीम के लिए एकदम परफेक्ट चॉइस होनी चाहिए। तो अब बात करते हैं लास्ट पाँच T twenty matches on this ground, यानी कि पाँच मैच हुए हैं इस ग्राउंड में, उसका मैं रिकॉर्ड बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखो M N T versus G G के बीच में एक मैच हुआ था, जहाँ पर M N T one seventy three run बनाए थे और जी जी यहाँ पर वन सिक्सटी थ्री, गुजरात जायंट्स ने वन सिक्सटी थ्री रन बनाए थे, नौ आउट हुए थे सेकेंड इनिंग में। और पेसर को तेरह विकेट और स्पिनर को चार विकेट मिले थे। उसके बाद आईसी वर्सेस बीएचके के बीच में एक मैच हुआ था, वहाँ पर दो सौ अट्ठाईस रन बनाए थे और बीएचके ने चेस करते हुए दो सौ उनतीस रन बनाए थे। वहाँ पर स्पिनर को और पेसर को यहाँ पर विकेट देख सकते हो, पेसर को चार ग्यारह विकेट, स्पिनर को चार विकेट। और उसके बाद R L Y S versus A N D R के बीच में मैच हुआ था, तो आर एल वाई एस ने एक सौ इकहत्तर रन बनाए थे और ए एन डी आर ने चेस करते हुए एक सौ अठारह रन बनाए थे। पेसर को यहाँ पर देखो दस विकेट, स्पिनर को तीन विकेट। सेकंड इनिंग में ये टीम हार गई थी और R, R L Y S team win हुई थी बैटिंग फर्स्ट करते समय। उसके बाद जी ओ ए वर्सेस एस ए यू आर के बीच में एक और मैच हुआ था, एक सौ इकसठ रन बनाए थे और एस ए यू आर ने चेस करते हुए, मैंने बोला विन करते चेस करते हुए, तो यहाँ पर देखो विन हुआ। सिर्फ एक मैच को छोड़कर सभी चेस करते हुए विन हुए। सेकंड इनिंग में ड्यू आ जाती है तो बैटिंग करना इजी रहता है और विन हो जाती है, लेकिन काफ़ी बड़ा यानी कि दो सौ उनतीस से दो सौ चौबीस इतने बड़े स्कोर चेस नहीं होते हैं, थोड़े कम स्कोर ही चेस होते हैं, यानी कि एक सौ साठ, एक सौ सत्तर ऐसे स्कोर चेस कर सकती है टीम इजीली, क्योंकि ड्यू होने के कारण। बाकी यहाँ पर देखो पेसर को पाँच विकेट, स्पिनर को छः विकेट। और एपी वर्सेस एमएनपी के बीच में एक और मैच हुआ था, वहाँ पर एपी ने एक सौ इकतीस रन बनाया और एमएनपी ने चेस करते हुए यहाँ पर एक बार फिर से विन किया था, 135 रन बनाए थे सेकेंड इनिंग में बैटिंग करते हुए। तो मैंने आपको सबसे पहले बता दिया पिच का बिहेवियर कैसा है, तो आप समझ सकते हो पिच का बिहेवियर। यहाँ पर सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना इजी रहता है। और पेसर को यहाँ पर तीन विकेट, तो यहाँ पर स्पिनर को मिले हैं पाँच विकेट। तो अब बात करते हैं UHY के प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो यहाँ पर देखो M Guptill, D Smith, S Raina, A Afghan, A Punchekar Punekar, C Kapugedera, S Benny, M Morkel, T Best, P Ojha और सी एम पी ओफो। उसके बाद SSS की playing eleven in batting order, J High Rider, U Tharanga जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है और अभी भी श्रीलंका की टीम से खेलता है, A Finch, I R Tyler, M Bisla, C White, A Razak, F Maharoof, J Bothna, A Dinda, S Lakmal. तो अब बात करते हैं लास्ट पाँच मैचेस के स्टेट्स। तो यहाँ पर देखो UHY के टीम के स्टेट्स, जो कि M Guptill right hand batsman है, एक बार ओपन किया था और हर मैच में यह ओपन ही कर रहा है। टीम की तरफ से ओपन करेगा और एक मैच में तीन बॉल खेली थी, एक रन बनाया था। उसके बाद पंद्रह बॉल खेली थी, सोलह रन बनाए। उसके बाद तिरपन रन बनाए थे पैंतालीस बॉलों में और बीस बॉल में पंद्रह रन, और एक बार सैंतीस रन बनाए थे तीस बॉल में ओपन किए थे। तो इम्पोर्टेंट रह सकता है ये, ज़्यादा रन नहीं बना रहा लेकिन ठीक ठाक रन बना रहा है। अगर सेकंड इनिंग में अगर बैटिंग करता है तो आप इसे ड्रॉप मत करना, फर्स्ट इनिंग में आप इसे ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। स्मॉल लीग में सेकंड इनिंग में बिल्कुल भी रिस्क मत लेना, क्योंकि उस टाइम पर ड्यू आ जाएंगी तो बैटिंग करना ईजी रहेगा, तब हो सकता है ये रन बना सकता है। उसके बाद डी स्मिथ, ये भी राइट हैंड बैट्समैन है और ओपन करेंगे ये भी, यहाँ पर पाँच रन बनाए थे दस बॉल में। उसके बाद एक और मैच हुआ था, सत्रह रन बनाए थे नौ बॉल में, बीस रन बनाए थे बीस बॉल में और आठ रन बनाए थे तेरह बॉल में और नौ रन बनाए थे छः बॉल में। ये भी ओपन करेगा डी स्मिथ। उसके बाद सुरेश रैना आएगा जो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, right arm off break bowler है और सैंतीस सत्रह सत्ताईस रन बनाए थे थर्ड डाउन पोजीशन पे आया था, 20 बॉल में 27 रन। उसके बाद नहीं खेला था। उनसत्तर रन बनाए थे 45 बॉल में, वन डाउन पोजीशन पर आया था। उसके बाद 10 रन बनाए थे 6 बॉल में, वन डाउन पोजीशन पर आया था। उसके बाद वापस वन डाउन पोजीशन पर आया था दूसरे मैच में, तीन बॉल में जीरो रन आउट हो गया था। और विकेट से इतने कुछ खास विकेट निकाला नहीं है, सिर्फ एक विकेट मिला है, बाकी किसी में नहीं मिला, सब में विकेटलेस गया है। तो आप इसे कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना कि सुरेश रैना है तो हम इसे कैप्टन करें। आपने देखा होगा स्टेट सिर्फ एक मैच में चला है, बाकी सभी में फ्लॉप है बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से। तो अब बात करते हैं ए अफगान, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है। इकतीस रन बनाए तेईस गेंदों में, दो वन डाउन पोजीशन पर आएगा बैटिंग करने। उसके बाद दस रन बनाए सात गेंद बॉल पर, सेकंड डाउन पोजीशन पर आएगा ये। और एक बार मैच नहीं खेला और एक रन बनाया था, तीन बॉल में फोर्थ नंबर पर बैटिंग करना आया था। पाँच रन बनाया था नौ गेंदों पर और तीन तीन नंबर पर बैटिंग करना आया था। तो इतना कुछ खास है नहीं, अभी तक इसने कुछ अपनी परफॉर्मेंस दी नहीं है, इकतीस से ज़्यादा रन बनाए नहीं है तो इम्पोर्टेंट है नहीं, आप इसे ड्रॉप कर सकते हो। और उसके बाद ए पुनिकार राइट हैंड बैट्समैन है, प्लस विकेट कीपिंग भी करेगा। तो यहाँ पर देखो एक बार एक के एक बॉल पर जीरो रन बनाया था, उसके वो भी पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने आया था। तेईस रन बनाया था एक बार चौबीस गेंदों पर, चौथे नंबर पर बैटिंग करने आया था। ये चौथे पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने आएगा और छः रन बनाया था दस बॉल पर। उसके बाद सात रन बनाया था पाँच बॉल पर, पंद्रह रन बनाया था आठ बॉल पर, पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आया था। तो इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, इसे भी ड्रॉप कर सकते हो, इतनी कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं। उसके बाद सी कपू गेदेरा राइट हैंड बैट्समैन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है इस वाले मैच में, जो कि टुक टुक करके रन बनाएगा, एक साथ ज़्यादा नहीं बनाएगा, थोड़े थोड़े रन बनाएगा। चवालीस रन बनाए थे तैंतालीस बॉल पर। एक बार वन डाउन पोजीशन पर आया था, उसके बाद सेकंड मैच में सेकंड डाउन पोजीशन पर आया था, यानी सेकंड नंबर पर बैटिंग करने, और अठारह रन बनाए थे पच्चीस बॉल पर। चालीस रन बनाए थे एक बार बावन बॉल पर, तीन नंबर पर बैटिंग करने आया था और लास्ट दो मैच खेला नहीं है। उसके बाद S Benny right hand batsman है और राइट आर्म मीडियम बॉलर है, जो कि एक बार नहीं खेला था। उसके बाद ग्यारह रन बनाए थे छः बॉल पर, चौथे नंबर पर बैटिंग करने आया था। उसके बाद देखो चौबीस रन बनाए थे तेईस बॉल पर, चार नंबर पर बैटिंग करने आया था और उसके बाद मैच नहीं खेला और बॉलिंग से भी इतनी कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, एक विकेट दिया था। तो फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग करता है तो टीम में रखो, वरना आप इसे ड्रॉप कर सकते हो।
उसके बाद एम मोरिकल जो कि राइट हैंड फास्ट है, जो कि शायद ओपन भी करे, इस स्पेल डाले फर्स्ट पहला बॉलिंग से और विकेट भी मिल रहा है इसे, तो इम्पोर्टेंट है, आप इसे टीम में लेकर चलना। शुरुआत में ये विकेट निकाल सकता है तो आप इसे ड्रॉप मत करना। उसके बाद टी बेस्ट, यह भी राइट हैंड फास्ट है, इसको जब भी विकेट मिला तीन तीन विकेट मिला, बाकी सब में विकेट लेस गया, तो इम्पोर्टेंट है। विकेट फर्स्ट इनिंग में विकेट निकालने के पूरे संभावना है। अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करें तो टीम में रखो, सेकेंड इनिंग में आप इसे ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद P Ojha left arm orthodox है, फर्स्ट इनिंग में ये भी काम आ सकता है और सेकेंड इनिंग में भी ये काम आ सकता है, तो आप इसे ड्रॉप मत करना। हर मैच में दो एक विकेट निकाल रहा है, एक मैच में चार विकेट भी हैं। उसके बाद सी एम पी ओफू, जो कि यहाँ पर देख सकते हो रिसेंट फॉर्म, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट और दो दो मैच में विकेट लेस गया, तो इम्पोर्टेंट है फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करे तो। बॉलर को आप फर्स्ट इनिंग में लो, सेकंड इनिंग में इतने ज़्यादा विकेट मिलने के चांसेस नहीं है। तो अब बात करते हैं एस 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 टीम के स्टेट्स के बारे में, जो कि यहाँ पर देखो आर राइडर उन्नीस अस्सी रन बनाए छप्पन बॉल पर, जो कि ओपन किया है। सैंतालीस रन बनाए पैंतीस बॉल पर, यह भी ओपन किया है। और जीरो रन बनाए दो बॉल पर, यह भी ओपन किया। दो रन बनाए छः बॉल पर ओपन किया और बावन रन बनाए पैंतीस बॉल पर, जो कि ओपन किया। तो इम्पोर्टेंट है टीम में रखना है, चाहे फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग, हर मैच में रन बना रहा है। सिर्फ दो मैच में फ्लॉप रहा, बाकी सब में चालीस से ऊपर रन है, तो आप इसे टीम में लेकर चलो। उसके बाद you Tharanga lefty player है, सत्तावन रन बनाए अट्ठाईस गेंदों पर ओपन करते हुए, बाकी दो मैच में नहीं खेला। सात रन बनाए छः बॉल पे ओपन करते हुए, इकतीस रन बनाए अठारह बॉल पर ओपन करते हुए। तो मैंने बोल दिया है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, हो सकता है ये बॉलिंग भी करे। उसके बाद ए फाइंस राइट हैंड बैट्समैन है, उन्नीस रन बनाए दस बॉल गेंदों पर, पाँच डाउन पोजीशन पर आया है और चौदह रन बनाए अट्ठाईस बॉल पर, फोर्थ नंबर पर बैटिंग करना आया है। बारह रन बनाए दस बॉल पर, चार नंबर पर बैटिंग करना आया और चौदह रन बनाए सोलह बॉल पर, सेकंड नंबर पर बैटिंग करना आया। पाँच रन बनाए छः बॉल पर, सेकंड नंबर पर बैटिंग करना आया। तो इतना कुछ खास है नहीं, रन काफ़ी धीरे बना रहा है और आउट हो जाएंगे मुझे लगता है इस वाले मैच में भी। इम्पोर्टेंट नहीं है, टीम से ड्रॉप कर सकते हो।
यहाँ से आर टाइलर जो कि राइट हैंड बैट्समैन है और बत्तीस रन बनाए तैंतीस बॉल पर थर्ड नंबर पर बैटिंग करना आया। सात रन बनाए छः बॉल पर तीन नंबर पर बैटिंग करना है। सात रन बनाए ग्यारह बॉल पर तीन नंबर पर बैटिंग करना आया और एक रन बनाए चार बॉल पर। उसके बाद उन्नीस रन बनाए छब्बीस बॉल पर। तो इम्पोर्टेंट है टीम में लेकर चलना है। यहाँ से एम बस बिस्ला छः रन बनाए नौ बॉल पर ओपन करते हुए कभी कभी ओपन करा सकता है ये। बावन रन बनाए बत्तीस बॉल पर और इसके बाद तैंतालीस रन बनाए तैंतीस बॉल पर, सोलह रन बनाए तेरह बॉल पर, आठ रन बनाए नौ बॉल पर। तो इम्पोर्टेंट है टीम में लेकर चलना है। सी वाइट जो कि तेरह रन बनाए अठारह बॉल पर, एक रन बनाए तीन बॉल पर, यहाँ पर देखो तीन तीस रन बनाए बाईस बॉल पर और नौ रन बनाए छः बॉल पर, अठारह रन बनाए दस बॉल पर। तो इतने कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं। अगर टीम में जगह मिले तो आप रखना, वरना इसे सीधे सीधे ड्रॉप कर सकते हो। सेकेंड इनिंग में नहीं, फर्स्ट इनिंग में इसे ड्रॉप करना, सेकेंड इनिंग में आप इसे टीम में लेकर चलना। उसके बाद ए रजक जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और इसको भी विकेट मिल रहा है, जब भी मिला दो दो विकेट साथ में लिया है और दो मैच में फ्लॉप लड़ रहा है, विकेट लेस गया है। एफ महारूफ की बात करें तो यहाँ पर इकतीस रन बनाए अट्ठाईस बॉल पर, पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आया। उसके बाद सेकंड मैच में एक रन बनाया, चार बॉल पर पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आया। उसके बाद जीरो रन बनाया, दो बॉल पर पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आया। उन्नीस रन बनाए, ग्यारह बॉल पर पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आया। आठ रन बनाए, नौ बॉल पर पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आया। उसके बाद चे बोथा जो कि एक विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट और दो मैच में नहीं खेला, तो इम्पोर्टेंट है लेकर चलना है अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करे तो। अदिंदा इम्पोर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक विकेट मिला है, बाकी सब में फ्लॉप गया है, एक यहाँ पर विकेट और एक यहाँ पर विकेट, बाकी सब में फ्लॉप रहा है, इम्पोर्टेंट नहीं है। हालांकि ये स्टार्टिंग में ओवर डाल सकता है तो आप अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करें तो ही लेना, वरना मत लेना। लकमल की बात करें तो यहाँ पर तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, सिर्फ एक मैच में विकेट लेस गया, तो इम्पोर्टेंट है टीम में लेकर चलना है, चाहे फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग। तो अब बात करते हैं कुछ प्लेयर बैटल के बारे में। जो देखो यहाँ पर यू थरंगा जो कि एस बेनी से दो बार आउट हुआ है यू थरंगा, और अड़तीस गेंदों पर सैंतीस रन ही बनाने दिए और दो बार आउट किया, तो यू थरंगा को एस बेनी से खतरा है। यहाँ से टी बेस्ट एफ महरूफ जो कि पाँच बॉल पर पाँच रन बनाए और एक बार विकेट लिया। उसके बाद डी स्मिथ को खतरा है ए रजक से, जो कि एक विकेट लिया, अठारह बॉल पर छब्बीस रन बनाने दिए। उसके बाद आर टाइलर एस टाइगी जो कि एक विकेट लिया है सात गेंदों पर चौदह रन बनाने से।
तो ये थे कुछ प्लेयर बटल जिसको आप देखकर अपनी टीम में बना सकते हो, कुछ हेल्प हो सकती हैं। उसके बाद बॉलिंग स्पेल्स की बात करें तो पावर प्ले में UHY से एम मोर्केल, सी एम पी ओफू और टी बेस्ट, ये स्टार्टिंग में ओवर डालेंगे पावर प्ले में। और SSS टीम से एस लकमल, ए दिंदा और जे बोथा। और मिडल ओवर ओवर में UHY से पी ओझा, एस बेनी और टी बेस्ट। उसके बाद एस एस के पी महरूफा, ए रजक और जे बोथा। डेथ ओवर में सबसे इम्पोर्टेंट प्लेयर एम मोरकल, जिसको मैंने बता दिया है, टीम में लेकर चलना है। यहाँ से एस एस से एस लकमल और UHY से सी एम पी ओफू और एस एस से ए दिंदा, ये इम्पोर्टेंट प्लेयर है। इन चारों को आप ट्राई कर सकते हो, डेथ में विकेट मिल सकता है। तो अब बात करते हैं फाइनल टीम की तरफ। तो फाइनल टीम आपको मिलेंगी टेलीग्राम पर, तो जाओ जल्दी से, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है और ज्वाइन हो जाओ। और कोई भी कमेंट हो आप मुझे टेलीग्राम पर मैंने कॉन्टैक्ट मी का ऑप्शन दिया है, वहाँ पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम हो तो मैं आपको वहाँ पर समझा दूँगा। बाकी अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।